नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस क्लास में upsssc pet exam के लिए भारतीय इतिहास के अंतर्गत ब्रिटिश राज का सामाजिक आर्थिक प्रभाव से संबंधित टॉप 20 मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे। सबसे पहले थ्योरी सेक्शन को डिस्कस करेंगे, फिर उसी से संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न को सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों, ब्रिटिश राज का सामाजिक आर्थिक प्रभाव आपके सिलेबस में दिया गया है, इसलिए आप लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए। लास्ट में 20 प्रश्नों का टेस्ट जरूर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले थ्योरी सेक्शन को डिस्कस करते हैं। देखिए दोस्तों, अंग्रेजों के आगमन के बाद भारत में कई सामाजिक एवं आर्थिक परिवर्तन हुए। भारत में प्रचलित सती प्रथा एवं ठगी प्रथा को अंग्रेजों ने ही समाप्त किया था। राजा राम मोहन राय के सहयोग से बेंटिक ने 1829 में सती प्रथा को समाप्त कर दिया था। बेंटिक ने इस प्रथा के खिलाफ कानून बनाकर 1829 में धारा 17 के द्वारा विधवाओं के सती होने को अवैध घोषित कर दिया था। तो याद रखिएगा, राजा राम मोहन राय के सहयोग से बेंटिक ने 1829 में सती प्रथा को समाप्त किया था। बेंटिक ने कर्नल स्लीमैन की सहायता से 1830 तक ठगी प्रथा को समाप्त कर दिया था। 1795 और 1804 के बंगाल विनियम अधिनियमों द्वारा कन्या हत्या को अवैध घोषित किया गया था। इस अधिनियम के अंतर्गत शिशु हत्या पर प्रतिबंध लगाया गया था। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 26 जुलाई 1856 को लागू हुआ था। यह अधिनियम लॉर्ड कैनिंग द्वारा पारित किया गया था। याद रखिएगा, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856 को लागू हुआ था। यह लॉर्ड कैनिंग द्वारा पारित किया गया था। अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी भाषा की शुरुआत की थी। ब्रिटिश ने अंग्रेजी भाषा को भारतीय समाज में प्रस्तुत करने की उत्सुकता दिखाई थी। औपनिवेशिक शासन को सुचारू रूप से चलाने के लिए एक ऐसे वर्ग की आवश्यकता को पूर्ण करने के लिए जो रंग रूप से भारतीय किंतु चिंतन एवं व्यवहार के स्तर पर अंग्रेज हो, के लिए उन्होंने अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार प्रसार किया। सभी तथ्य ध्यान से देखते हुए चलिए, इसी से संबंधित प्रश्न आगे देखने को मिलेगा। 1835 में लॉर्ड मैकाले ने अपना प्रसिद्ध स्मरण पत्र गवर्नर जनरल की परिषद के समक्ष प्रस्तुत किया, जिसे लॉर्ड विलियम बेंटिक ने स्वीकार करते हुए अंग्रेजी शिक्षा अधिनियम 1835 पारित किया था। शिक्षा संबंधी सुधारों हेतु डलहौजी ने अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच को लागू किया था। वुड के घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। याद रखिएगा, वुड के घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है।
अठारह में पारित एक कानून अंतरजातीय और अंतर सांप्रदायिक विवाह को मंजूरी दी गई थी। शारदा अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस में बाल विवाह को रोकने के लिए पारित किया गया था। इस अधिनियम में कहा गया था कि 14 साल से कम उम्र की लड़की और 18 साल से कम उम्र के लड़के से शादी करना अवैध था। आगे बढ़ते हैं। बाल विवाह अवरोध अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस को शारदा अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है। याद रखिएगा, बाल विवाह अवरोध अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस को शारदा अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है। भारत में यातायात व्यवस्था की शुरुआत का श्रेय ब्रिटिश शासक को जाता है। अंग्रेजों ने अंतर्देशीय क्षेत्रों को निर्यात बंदरगाहों से जोड़ने के लिए रेलवे की शुरुआत की थी ताकि ब्रिटिश माल की आवाजाही को सुगम बनाया जा सके। रेलवे को अंग्रेजों द्वारा शुरू किए गए सबसे महत्वपूर्ण योगदानों में से एक माना जाता है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। भारत में रेलवे सर्वप्रथम 16 अप्रैल अठारह को लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में बंबई से थाने के बीच 34 किलोमीटर तक चलाई गई थी। याद रखिएगा, भारत में सबसे पहले रेलवे अठारह को लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में बंबई से थाने के बीच चलाई गई थी। भारत में प्रथम रेल लाइन लॉर्ड डलहौजी ने बिछवाई थी। भारत में पहला डाकघर सत्रह को बॉम्बे में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा स्थापित किया गया था। आगे बढ़ते हैं। अस्थायी बंदोबस्त ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के जमींदारों के बीच कर वसूलने से संबंधित एक अस्थायी व्यवस्था हेतु समझौता था, जिसे बंगाल में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे को लागू किया गया था। अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा सत्रह सौ तिरानवे को लागू किया गया था। अस्थायी बंदोबस्त सबसे पहले बंगाल और बिहार में शुरू किया गया था। बंगाल और बिहार का अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस ने शुरू किया था। सभी तथ्य ध्यान से देखते हुए चलिए। 1822 में अंग्रेजों ने उत्तर पश्चिमी प्रांतों, पंजाब, गंगा घाटी और मध्य भारत के कुछ हिस्सों में महालवारी बंदोबस्त की शुरुआत की थी। अंग्रेजों द्वारा रैयतवाड़ी बंदोबस्त मद्रास प्रेसिडेंसी एवं बंबई प्रेसिडेंसी में लागू किया गया था। पूछा जाता है रैयतवाड़ी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? तो मद्रास प्रेसिडेंसी एवं बंबई प्रेसिडेंसी में लागू किया गया था। भारत में ब्रिटिश नीतियों का एक बड़ा आर्थिक प्रभाव चाय, काफी, अफीम, कपास, जूट, गन्ना और तिलहन जैसी फसलों की शुरुआत थी।
अफीम के बाजार को ब्रिटिश व्यापारियों द्वारा सख्ती से नियंत्रित किया गया था। अंग्रेजी शासनकाल में भारत का बिहार क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। याद रखिएगा, बिहार क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। ब्रिटेन और भारत के बीच कपड़ा व्यापार की दिशा में एक विपरीत प्रभाव पड़ा। अंग्रेज अपने माल को सस्ते दाम पर बेचने में सफल रहे, क्योंकि विदेशी सामानों को भारत में बिना किसी शुल्क के मुफ्त प्रवेश दिया गया था। दूसरी तरफ देश से बाहर भेजे जाने पर भारतीय हस्तशिल्प पर भारी कर लगाया गया था। इसके अलावा अपने उद्योगपतियों के दबाव में ब्रिटिश सरकार ने अक्सर भारतीय वस्त्रों पर सुरक्षात्मक शुल्क लगाया था। इसलिए कुछ वर्षों के भीतर कपड़े के निर्यातक होने से भारत कच्चे कपास का निर्यातक और ब्रिटिश कपड़ों का आयातक बन गया। इससे भारतीय हथकरघा बुनाई उद्योग पर भारी असर पड़ा और इसके आभासी पतन का कारण बना। अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान वायनाड जनपद में लगाए गए थे। याद रखिएगा, सर्वप्रथम कहवा बागान वायनाड जनपद में लगाए गए थे। ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में उद्योगों का कोई स्वतंत्र विकास नहीं हुआ था। इसका कारण भारी उद्योगों का अभाव था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से टॉप ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे। आप लोग सभी प्रश्न ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। ब्रिटिशों ने निम्न में से किस भाषा को भारतीय समाज में प्रस्तुत करने की उत्सुकता दिखाई थी? तो इसका जवाब है अंग्रेजी। ब्रिटिशों ने अंग्रेजी भाषा को भारतीय समाज में प्रस्तुत करने की उत्सुकता दिखाई थी। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। निम्न में से किसे अंग्रेजों द्वारा शुरू किए गए सबसे महत्वपूर्ण योगदानों में से एक माना जाता है? तो याद रखिएगा, रेलवे। रेलवे अंग्रेजों द्वारा शुरू किए गए सबसे महत्वपूर्ण योगदानों में से एक माना जाता है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। भारत में पहली रेलगाड़ी किस वर्ष चलाई गई थी? भारत में पहली रेलगाड़ी किस वर्ष चलाई गई थी? तो इसका जवाब है अठारह में। भारत में पहली रेलगाड़ी अठारह में चलाई गई थी। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, भारत में पहली रेलगाड़ी किन दो स्थानों के बीच चलाई गई थी? इसका जवाब है बंबई से थाने के बीच चलाई गई थी। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, बाल विवाह अवरोध अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? इसका जवाब है शारदा अधिनियम के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, सत्रह में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा स्थापित भारत का पहला डाकघर निम्न में से किस स्थान पर था? इसका जवाब है बॉम्बे। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। सत्रह में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा स्थापित भारत का पहला डाकघर बॉम्बे में था। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके द्वारा पारित किया गया था? इसका जवाब है कैनिंग द्वारा पारित किया गया था। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कैनिंग द्वारा पारित किया गया था। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। सत्रह सौ पंचानवे और 1804 के बंगाल विनियमन अधिनियमों ने निम्न में से क्या घोषित किया था? इसका जवाब है कन्या हत्या को अवैध घोषित किया था। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका राइट है। सत्रह सौ पंचानवे और 1804 के बंगाल विनियमन अधिनियमों ने कन्या हत्या को अवैध घोषित किया था। बी ऑप्शन राइट है। भारत में यातायात व्यवस्था की शुरुआत का श्रेय किसको जाता है? इसका जवाब है ब्रिटिश शासक को जाता है। भारत में यातायात व्यवस्था की शुरुआत का श्रेय ब्रिटिश शासक को जाता है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, किसके द्वारा बंगाल और बिहार का अस्थायी बंदोबस्त शुरू किया गया था? इसका जवाब है लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा शुरू किया गया था। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा बंगाल और बिहार का अस्थायी बंदोबस्त शुरू किया गया था। डी ऑप्शन राइट है। अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? इसका जवाब है बिहार। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। अंग्रेजी शासनकाल में भारत का बिहार क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, अठारहवीं सदी में बंगाल में वस्त्र उद्योग के पतन के लिए उत्तरदायी कारण क्या था? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, ब्रिटेन को निर्यात करने वाले माल पर उच्च तटकर। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। अठारहवीं सदी में बंगाल में वस्त्र उद्योग के पतन के लिए उत्तरदायी कारण ब्रिटेन को निर्यात करने वाले माल पर उच्च तटकर था। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान कहाँ लगाए गए थे? इसका जवाब है वायनाड जनपद में लगाए गए थे। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। अंग्रेजों द्वारा सर्वप्रथम कहवा बागान वायनाड जनपद में लगाए गए थे। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में उद्योगों का कोई स्वतंत्र विकास नहीं हुआ, इसका कारण क्या था? देखिए दोस्तों, इसका कारण भारी उद्योगों का अभाव था। यहाँ पर ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, भारी उद्योगों का अभाव था। ए ऑप्शन आपका राइट है। भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? याद रखिएगा, वुड के घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का उन्मूलन किसके द्वारा किया गया था? इसका जवाब है लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा सती प्रथा का उन्मूलन किया गया था। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है।
मुख्यतः किसके प्रयास से सती प्रथा का उन्मूलन हुआ था? इसका जवाब है दोस्तों राजा राम मोहन राय। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। राजा राम मोहन राय के सहयोग से विलियम बेंटिक ने सती प्रथा का अंत किया था। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। अंग्रेजों द्वारा रैयतवाड़ी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? देखिए दोस्तों, अंग्रेजों द्वारा रैयतवाड़ी बंदोबस्त मद्रास प्रेसिडेंसी एवं बम्बई प्रेसिडेंसी में लागू किया गया था। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। महालवाड़ी प्रणाली कहाँ लागू की गई थी? याद रखिएगा, महालवाड़ी प्रणाली उत्तर प्रदेश में लागू की गई थी। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रांत और पंजाब प्रांत में लागू की गई थी, इसे आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अस्थाई बंदोबस्त सबसे पहले कहाँ शुरू किया गया था? याद रखिएगा, अस्थाई बंदोबस्त सबसे पहले बंगाल और बिहार में शुरू किया गया था। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। तो इस प्रकार से आज की यह क्लास यहीं पर समाप्त होती है। ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। उम्मीद है यह क्लास आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए और comment में लिखकर जरूर बताइए।